भाई आपको दिखाते हैं बड़ी खबर इस वक्त की। जल्दी से बता दें आपको, प्रधानमंत्री आवास पर इस वक्त एक बड़ी बैठक चल रही है। माना जा रहा है कि इस बैठक के जरिए रणनीति तय हो रही है। PM Modi के आवास पर यह बड़ी बैठक है जिसमें NSA अजीत डोभाल, इसी के साथ साथ गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, NSA अजीत डोभाल पीएम के साथ बैठक कर रहे हैं। जो परिस्थितियां बनी हैं, कैसे रणनीति भारत की होनी चाहिए और क्या कुछ अचानक हुआ जिसकी वजह से ऐसे हालात बने, इन सब पर चर्चा हो रही है। हमारे साथ गीता मोहन हमारी सहयोगी इस वक्त जुड़ रहे हैं। गीता, भारत का रुख बांग्लादेश को लेकर, और अभी भी जब हम बात कर रहे हैं, मतलब किसी ने सोचा नहीं था आज सुबह की ऐसी परिस्थिति आएगी। Hindan Air Base में मौजूद है sheikh hasina.
एक सेफ हाउस में अंजना, एक सेफ हाउस में अभी मौजूद है sheikh hasina. बारह बजे से लेके अब तक कई सारे मीटिंग्स हो चुके हैं। बारह बजे जब उनको पता चला कि माहौल बहुत खराब हो गया है बांग्लादेश में, तभी एक हाई लेवल मीटिंग हुई थी जहां पर कि military, national security adviser, external affairs minister, defence minister सब थे और सब माहौल का जायजा ले रहे थे कि क्या हो रहा है, कितने बुरे हाल हो गए बांग्लादेश में। अब ये फाइनल एक ऐसा मीटिंग है जो अभी हो रहा है, वो सेवन एल के एम यानी कि प्रधानमंत्री के आवास में हो रहा है, जहां पर गृह मंत्री, defence minister, national security adviser ये सब वहां पर अभी बैठे हैं और एक स्ट्रैटेजी तय कर रहे हैं कि इस, इस पूरे सिचुएशन को कैसे हैंडल किया जाए। अंजना, इसलिए कह रही हूं कि भारत इस पर बातचीत कर रहा है, इसलिए नहीं क्योंकि भारत इंटरफेयर करना चाहता है, इसलिए क्योंकि भारत के अपने स्टेक्स बहुत हाई है। जब जब वहां पर सरकार बदली है, जब जब वहां पर आवामी लीग या फिर sheikh hasina की सरकार नहीं रही है, तब भारत को उसका खामियाजा भुगतना पड़ा है टेररिज्म के तौर पर। तो भारत के स्टेक्स बहुत हाई है और इसीलिए ये मीटिंग बहुत जरूरी है। अभी sheikh hasina सेफ हाउस में है, Hindan Air Base के अंदर ही, लेकिन क्या वो वहां से यूके निकल पाएंगी या नहीं, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि कहीं ऐसे खबरें भी आ रही हैं कि अभी तक उन्हें क्लियरेंस नहीं मिला है लंदन के लिए।
जी।
और अगर लंदन क्लियरेंस नहीं देता है, देखिए अंजना, वहां पर भी सरकार बदल गई है, कंजर्वेटिव पार्टी नहीं है, लेबर गवर्नमेंट है वहां पर।
हम्म।
तो अगर वो इनके ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड को देख के और जो जिन जिन चीजों पर अमेरिका सवाल उठाती आ रही है, उन सवालों को देखकर अगर इनको असाइलम नहीं देते हैं तो फिर sheikh hasina के लिए काफी मुश्किलें होंगी, क्योंकि भारत क्या इनको यहाँ पर असाइलम दे सकता है, ऐसा लगता नहीं है।
हम्म।
इसलिए Hindan Air Base के एक सेफ हाउस में है वो, तो इंतजार कर रहे हैं, देख रहे हैं सिचुएशन कितना खराब होने, होने वाला है या क्या बेहतर हो पाएगा।
जी।
इन सब मामलों पर बातचीत हो रही है अभी प्रधानमंत्री के आवास में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका गीता मोहन हमारी सहयोगी। सेवन लोक कल्याण मार्ग पर इस वक्त भी बैठक चल रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, NSA अजीत डोभाल। कोशिश ये कि एक रणनीति के साथ भारत आगे बढ़े और जो परिस्थितियां बनी है उसके लिए एक रणनीति हो और खास तौर पर घुसपैठ बढ़ने की भी आशंका एक जो बनी हुई है उस पर स्ट्रैटेजी बहुत जरूरी है।